Hey everyone, this is Jyoti here. आज हम बात करेंगे उत्तराखंड में जो बीएड कर रहे हैं या जो स्पेशल बीएड कर रहे हैं, उनको काफ़ी कंफ्यूजन है कि व्हाट अबाउट जो हमारा study center है एंड सेकंड वन इज़ हमारा जो रीजनल सेंटर है और जो हमारी जो यूनिवर्सिटी है मेन, ठीक है, जो हल्द्वानी में है, तो इनका बेसिकली रोल क्या होगा, ठीक है। तो हमारा जो बीएड है, ओडीएल है और जो स्पेशल बीएड है, तो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल जो study center है, study center में क्या होता है कि जितने टोटल आई थिंक आपके नाइन study center है, मैंने uh, उस पर वीडियो भी बनाई है, नाइन है, और जो स्पेशल बीएड है उनके दो study center हैं, ठीक है। Study center पे होता क्या है मेनली, जैसे मान लीजिए आपके टोटल सीट्स हैं ओडीएल में फाइव हंड्रेड और मान लीजिए कि फोर नाइन्टी कैंडिडेट्स ने एडमिशन ले लिया है प्रॉपरली। अब इन फोर नाइन्टी को नाइन से डिवाइड करके एक एक जो यूनिवर्सिटी सॉरी एक एक study center में जितने कैंडिडेट आएँगे उसको उसमें एडमिशन दिया जाएगा। और मैंने प्रोसेस बताया बताया था कि प्रेफरेंस के हिसाब से अगर प्रेफरेंस फुल हो गई है तो फिर study center दूर भी मिल सकता है। तो अभी इसमें दिक्कत क्या आती है, देखो मेरा study center भी बहुत दूर है, रानीखेत, और मैं रहती हूँ दिल्ली में, ठीक है। तो ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। Study center में सिर्फ आपका एक ग्रुप बनेगा, ठीक है, उसमें आपके study center से रिलेटेड आपको इन्फॉर्मेशन दी जाएगी, अगर आपकी कोई क्लास लग रही है या नहीं लग रही है, क्लासेस आपकी ऑनलाइन होती है। तो study center का ये रोल होता है। और जैसे मेरी रानीखेत में, और देखो ऐसा नहीं है कि सारे स्टडी सेंटर्स पे क्लास लगती है, मेरे study center पे क्लास लगती थी लेकिन कुछ स्टडी सेंटर्स पे क्लास नहीं होती थी। इसके अलावा जो भी आपकी इन्फॉर्मेशन होगी, जो रिज़ल्ट से रिलेटेड या फॉर्म भरने से रिलेटेड, exam से रिलेटेड, वो आपके study center पर भी आती है। और एक आपका ग्रुप बनता है यूनिवर्सिटी का, ठीक है, आपके दो ग्रुप बनते हैं, एक बनता है आपका यूनिवर्सिटी का ग्रुप और एक बनता है आपका study center का ग्रुप, वो व्हाट्सएप पे अपने आप बन जाएगा। और रही बात हमारे रीजनल सेंटर की, तो रीजनल सेंटर या study center का ही काम करता है। मैंने कॉल करके पता किया था क्योंकि हमारा भी ऐसा कोई है नहीं कोई रीजनल सेंटर का, हम study center ही बोलते हैं। इसके अलावा जो आपकी बुक्स हैं, ठीक है, जो उत्तराखंड में रहते हैं वो तो अपने study center से खुद कलेक्ट करते हैं बुक। इसके अलावा आप अगर अदर स्टेट के हैं तो आपका जो आपने एड्रेस दिया है, पोस्टल एड्रेस, वहाँ पे आपको बुक्स मिल जाएगी। तो study center का एक ये भी रोल होता है कि अगर आप उत्तराखंड से बिलोंग करते हैं और आपका जो भी study center मिला है आपको, वहाँ से आपको जो स्टडी मटेरियल है वो खुद कलेक्ट करना होता है। तो रीजनल सेंटर का तो मैंने बता दिया, बिल्कुल study center regional centre same ही है। तो होप आपको समझ आ गया है। रही बात क्लासेस की, क्लासेस आपकी ऑनलाइन होती है तो आपको जाना नहीं है, तो इतना आ, मतलब परेशान हो रहे हैं कुछ लोग कि दूर हो गया study center, तो कोई दिक्कत नहीं है, ऑनलाइन ही सारा इसमें प्रोसेस होगा, ठीक है।
अब हम बात करते हैं मेन जो हमारी यूनिवर्सिटी है तो इसमें आपको साल में दो बार जाना है और दो बार एक जाना है फ़र्स्ट सेमेस्टर में और जाना है थर्ड सेमेस्टर में। छः छः दिन की आपकी वर्कशॉप होगी और ये जो वर्कशॉप है आप इसे स्किप नहीं कर सकते हो। मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट है, कंपलसरी है, ये आपको अटेंड करनी ही होगी। पिछले साल लॉकडाउन की वजह से हमारी ऑनलाइन हुई थी, इस बार कुछ कंफर्म नहीं है कि ऑनलाइन होगी या ऑफलाइन होगी। ऑनलाइन होती है तो बहुत अच्छा है और अगर ऑफलाइन होती है तो आपको यहाँ पर जाना पड़ेगा छः दिन के लिए, फ़र्स्ट सेमेस्टर में, देन थर्ड सेमेस्टर में, ठीक है। तो यहाँ पर सिर्फ दो दिन का काम है, study center पे आपको कुछ नहीं करना, कहीं नहीं जाना। अगर आप उत्तराखंड से हैं तो बुक लेकर आ सकते हैं अपनी, इसके अलावा कोई काम नहीं है आपका, ठीक है। और होप आपको समझ आ गया होगा, दोनों में तीनों में डिफरेंस समझ आ गया होगा किसका क्या रोल है। और इसके अलावा exam देने के लिए अभी तो आपने जो exam center है चूज़ करवा लिया होगा आपसे साथ में ही, ठीक है, आपने जो भी exam center चूज़ किया होगा। इसके अलावा जब आप सेकंड सेमेस्टर का फॉर्म भरेंगे तो सेकंड सेमेस्टर के लिए आपको exam center चूज़ करने हैं। फिर थर्ड सेमेस्टर में आप खुद चूज़ करेंगे exam सेंटर्स, देहरादून हो गया, हल्द्वानी हो गया, रुड़की हो गया, कहीं का भी आप लोग चूज़ कर सकते हैं। और उसमें ऐसा दिक्कत नहीं है, आप जहाँ का चूज़ करेंगे आपको वहीं पर exam center दिया जाएगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है कि उसमें कुछ लिमिटेड होता है, उसमें कुछ लिमिटेड नहीं है। जहाँ पे आप लोग सेलेक्ट करेंगे वहीं पे आपको वो exam center मिलेगा जहाँ पे आप exam देना चाहते हैं। और इसमें ऐसा नहीं है कोई exam फॉर्म फ़ी वगैरह कुछ नहीं भरनी है, exam की डेट शीट आ जाएगी आ जाएगी और उसके बाद आपको exam देने के लिए जाना है। अभी भी कोई किसी का डाउट रह गया है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना मुझे। Thank you.